आ, पूरे हरियाणा के लिए, आ, पूरे प्रदेश के लिए एक इतिहास, एक कीर्तिमान बनने जा रहा है। और इस खास अवसर पर, इस खास मौके पर हमारे साथ बीजेपी के वरिष्ठ नेता, कैबिनेट मंत्री, परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा हमारे साथ मौजूद हैं और सीमा त्रिखा जी बड़खल से विधायक हैं बीजेपी की, सरकार में लगातार भागीदारी रही है, दो दूसरी बार बड़खल की जनता ने उन पर भरोसा जताया है। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप दोनों खास मेहमानों का। पहले मंत्री जी आपसे ये हमने जो मुहिम, एक्चुअली जब भी हम जाते कहीं <clears throat> तो अमूमन ये सुनने को मिलता है कि खबरें हमारी नहीं दिखाई जाती, हमें तो आप लोग कवर ही नहीं करते, हमारी खबर तो कहीं दिखी ही नहीं। तो ये जो हर खबर वहीं से आया कि हर क्षेत्र की, हर वर्ग की, ये हमारी कोशिश रहेगी कि उसकी हर समस्या, हरियाणा सरकार की कोई भी स्कीम जो उन तक पहुंच रही है वो ये इस चैनल के ज़रिए पहुंचाई जाए। आप क्या कहना चाहेंगे?
इस बात की बड़ी खुशी है कि हरियाणा प्रदेश अग्रिम पंक्ति का प्रदेश है। गरीब की, व्यापारी, कर्मचारी की, उद्योगपति की आप हर खबर हर आदमी तक पहुंचाने का काम करेंगे। मैं इसको बधाई, बहुत बधाई हो कि सरकार की भी हर खबर आपके माध्यम से लोग सुने।
निश्चित रूप से ये हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि सरकार की जो भी स्कीम है, जो भी जनहित की जो बात सरकार करती है और ज़मीन पर इम्प्लीमेंट करती है, उस पर भी नज़र रहेगी। मैम आपसे दो शब्द, Har Khabar Haryana, प्रदेश का पहला हरियाणा का अपना चैनल।
मैं हर खबर को आज लॉन्च करने पर आप सबको बहुत बहुत बधाई देना चाहती हूँ। और मैं ये बात भी सोचती हूँ कि हमारे मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी बहुत सारी चीज़ों में नए नए आइडियाज़, जैसा कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी लाई कि जिसे सेंटर भी फॉलो करता है।
जी।
और मैंने मुख्यमंत्री जी को भी देखा कि उन्होंने हर समय हर पथ इस प्रकार के हमारे छोटे छोटे सिस्टम्स को लॉन्च किया हुआ है, जिसमें कोई सड़क किया है या कोई और चीज़ है, वो सब उसमें आती हैं। तो उसी प्रकार आप भी हर खबर में कोई चीज़ छोड़ने वाले नहीं हैं। मैं आपको बहुत बहुत बधाई देती हूँ।
बहुत शुक्रिया आपका। निश्चित रूप से हमारी कोशिश रहेगी कि कोई भी किसी भी जो जनहित से जुड़ी खबर है वो किसी भी तरह ना छूट पाए। मंत्री जी आपसे सवाल है, <clears throat> लगातार टिकैत साहब से भी बहस बड़ी गर्मा गर्म थी, लेकिन कुछ बात जो बुनियादी है, पूरा प्रदेश तो सुन रहा है, यहाँ लोग जो मेहमान हैं हमारे वो भी सुन रहे हैं।
बिल्कुल
ये एक तरफ से, दोनों तरफ से ये कहा जाए कि मैं नहीं मानूंगा, मैं नहीं मानूंगा, ये स्थिति रहेगी तो सबका नुकसान है। आखिर क्यों ऐसा भरोसा सरकार दिला नहीं पाई किसानों को कि ये जो मसला है ये सुलझ जाए?
सुंदर जी, आपकी बात बिल्कुल सत्य है।
कि दोनों को सरकार, किसान दोनों को साथ रहना चाहिए। ये शुरू में जो आंदोलन था, एक किसानों का, किसानों से शुरुआत हुई थी और जैसे जैसे किसानों के सामने सरकार ने अपनी बात रखी, हर चीज़ को जो तीनों कानून थे उसके बारे में विस्तार से चर्चा हुई। और मेरा ये कहना है कि आप जो आंदोलन है, ये आंदोलन अब धीरे धीरे ये राजनीतिक प्रवेश में जा चुका है और जिस तरह का इन बॉर्डरों पे हालात पैदा हो गए, ये इतिहास में कभी कल्पना भी नहीं थी। किसान इस तरह की बात करेगा, किसान बलात्कार की, किसान उस मुदगिल को आग लगा देगा, कहीं पे जाके उसको हाथ पैर काट के लटका देंगे। एक नहीं अनेक हैं, शराब इस तरह के चर्च जो चला हुआ।
नहीं, आंदोलन लंबा खिंचा है, इसमें कमी नहीं मानते कि सरकार मनाने में नाकाम रही, सरकार उनको कन्विंस नहीं कर पाई।
आप सुनिए, आप प्रदेश, आप
ये तो हालात अब इस तरह के सामने आ रहे हैं ना। दस महीने बड़ा लंबा वक्त हो जाता है मंत्री जी।
नहीं, प्रदेश के, प्रदेश की सरकार ने, प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने बहुत धैर्य के साथ इसको सहा है। इतना बड़ा कहीं जाके हेलीपैड उखाड़ना, कहीं जाके मंत्री चले जाए उससे पथराव करना, कोई एमएलए चले जाए उसके साथ बदतमीजी करना, ये सरकार की बहुत बहुत बड़ी सहनशीलता है। कि इसलिए क्या है कि इसको धीरे धीरे कि सरकार जो मोदी और मनोहर के जो देश में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, वो कभी किसानों का बुरा नहीं कर सकते। और किसान को जितना भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने दिया है, और मैं हरियाणा प्रदेश का बता रहा हूं, हरियाणा प्रदेश
दिया है तो फिर समझा क्यों नहीं पा रहे हैं? फिर भी विरोध लगातार बढ़ता जा रहा है।
नहीं, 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 आप समझ नहीं,
वो सीमा जी, कहीं कहीं कमी है समझाने में, समझने में।
समझाने समझने वाले समझे ना।
है।
सरकार ने समझा दिया, सरकार ने हर बात को समझाया, किसान की हर बात को रखा है। जितने एमएसपी पे आज तक गेहूं का, सरसों का, तिलहन का, दलहन का, गन्ने का, बाजरे का जितना रेट दिया है, कभी जितना जितना दिया है कभी इतिहास में मिला नहीं।
चलिए इस पर इस पर बात करेंगे।
ओलावृष्टि के नाम मैं और बता दूं आपको, चार हजार करोड़ रुपए अपनी सरकार ने ओलावृष्टि के सात साल के समय दिए। पूर्व की सरकार में अठारह करोड़ रुपए, छप्पन करोड़ रुपए, और हमारी सरकार ने चार हजार करोड़ रुपए। ये समझाने क्या मतलब? सब कुछ दिया है, सब नहीं किस
किसानों का भला किया आपने, उसके बाद उसके बाद बड़ौदा में चुनाव हुए, किसानों ने वोट ही नहीं दिया, हरा दिया आप लोगों को। आप कैसी बात कर रहे हैं? आ, सीमा जी आप बताइए, ये ये भरोसा कायम क्यों नहीं हो पा रहा है?
मैं बड़े
आप तो कह रहे हैं जितना काम आप लोगों ने किसानों को दिया वो कोई किसी सरकार ने नहीं दिया, फिर भरोसा है क्यों नहीं? आपके किए पे भरोसा क्यों नहीं है?
मैं बड़े स्पष्ट शब्दों में बोलना चाहती हूँ कि आज अगर आप भारत की स्थिति भारत की अकेले की बात नहीं करती हूँ, भारत की स्थिति अगर आज आप विश्व में देखेंगे तो आज विश्व भारत के आगे सिर झुकाने के मुकाम पर आ चुका है।
जी।
और मैं सोचती हूँ कि जब कोई भी परिवार आगे बढ़ता है, कोई देश आगे बढ़ता है, कोई समाज आगे बढ़ता है, तो उसकी लीडरशिप का बहुत बड़ा रोल होता है। तो आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी दुकानों को ताले लग चुके हैं, वो सब मोदी जी को मिटाने का एक प्रयास कर रहे हैं। और मैं ये भी बात मानती हूँ कि हरियाणा की स्थिति भी, मैं वहीं पर आ रही हूँ, हरियाणा की स्थिति भी वैसी है।
आप आप नहीं सीमा जी, किसान केवल हरियाणा में तो है नहीं,
नहीं, बात किसान की नहीं है। यदि किसान होता, यदि यदि किसान यदि किसान होता तो कभी बलात्कार नहीं होता, यदि किसान होता तो कभी तिरंगे की शान धूमिल ना होती, यदि किसान होता तो कभी बाजू पांव काटे ना जाते।
हरियाणा के लोगों को ही भुगतना पड़ रहा है। नहीं नहीं हम्म।
तो ये किसान का काम नहीं है, किसान तो अपने पसीने से सींचता है धरती को। किसान की वजह से भारत सक्षम है। लेकिन दिक्कत कहाँ है? जिन लोगों को मोदी जी पसंद नहीं है, जिनको ये पसंद नहीं है कि मिडल मिडल क्लास, जो मिडल हम कहते हैं ना, जो दो लोगों को जोड़ने का काम करते हैं।
एक एक मोटी सी बात आप बता दें।
जोड़ने का मतलब होता है एक तो पॉजिटिव, एक वो होता है जो बीच का आदमी होता है, जिसकी दुकान को मोदी जी ने और मनोहर जी ने ताला लगा दिया है। तो ऐसे लोगों को बड़ा कष्ट है, और जिनको कष्ट है उन्हीं की सबसे बड़ी दिक्कत है। भ्रष्ट को कष्ट है, उनकी दिक्कत है, वो चंद लोग लेकर के बैठे हैं। अगर किसान बैठा होता तो आज भारत में क्या इतना अन्न होता? अगर किसान बैठा होता तो मुझे बताएं तो कहीं पर तो आवाज आती। आपका हरियाणा इतना बड़ा है, मेरे बड़े भाई हैं मूलचंद जी ने जैसे पहले भी कहा टिकैत साहब को कि हरियाणा क्या वो उन छह दस जिलों में सिमट कर रह गया, क्यों नहीं आते गुड़गांव में?
हमारे सहयोगी भी हैं, पूरे प्रदेश भर से आए हैं, वो भी आप आप उनके सवालों का भी सामना करेंगे। लेकिन एक बड़ा सवाल आपकी विधानसभा से है, लगातार उठ रहा है, वो जो बड़खल झील है वो पुरानी हो गई, बहुत पुरानी हो गई, पानी नहीं दिखा उसमें, पानी की बूंद नहीं दिखी, तो दूसरा चुनाव भी जीत लिया सीमा जी ने। मंत्री जी, अब तो ये आपके क्षेत्र का पूरा सारा मामला है, ये बड़खल झील में कभी झील तो बनाओ,
नहीं, ऐतिहासिक हमारी झील है और बड़खल की बड़खल की पहचान झील से है।
ऐतिहासिक तो है लेकिन उसमें पानी नहीं है, खो गई पहचान,
और दूसरे क्या है कि जिस तरह से माइनिंग हुई थी पहले समय में और जिस तरह से बहुत लंबे सफर पर,
सात साल हो गए,
नहीं सात साल ही माइनिंग ये पंद्रह बीस साल पहले सूख चुकी थी, पर धीरे धीरे प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने एक स्कीम तैयार करी है, जितना पानी का हम जो वेस्टेज जो पानी रेन्यूअल का होगा हम सबको लिफ्ट करके उस झील में करेंगे शहर के सारे को, और आने वाले समय में उसमें बहुत लंबे युद्ध स्तर पर काम चला हुआ है और जल्दी इस पानी से पूरी झील को लबालब करने का सरकार काम करेगी।
लबालब झील होगी पानी से। सीमा जी, आपकी विधानसभा में पड़ती है झील,
मैं आपको धन्यवाद देती हूँ कि आप ये प्रश्न कभी भूलते नहीं हैं। और जो हमने
नहीं, आपकी बड़खल की जनता भी नहीं भूलती है ये।
जब हमने जो काम किया आपके माध्यम से, आज हर खबर से के माध्यम से हर कान में ये खबर पहुंचेगी। बड़खल झील का काम तीन चरणों में होना था, जिसमें से हम लगभग एक चरण पूरा हंड्रेड परसेंट खत्म कर चुके हैं और दूसरा चरण हमारा नब्बे परसेंट खत्म हो चुका है, जिसको फरवरी में हमारे वहाँ पर एसटीपी तैयार होकर के हमें मिल जाएगा। इसके अलावा सेंटर और स्टेट दोनों तरफ से हमें ग्रीन सिग्नल मिल चुका है और फरवरी के बाद अप्रैल और मई में हम उसमें पानी डालने की शुरुआत करेंगे।
जोरदार तालियां हो जाएं। ये बड़खल झील दरअसल क्या है कि इसका मायना केवल विधानसभा के लिए नहीं है, हम सब के लिए है। एक तो जो पानी है जो इकट्ठा होता है, दूसरा टूरिज्म के लिहाज से बड़ी महत्वपूर्ण जगह है बड़खल झील। मैं आ, ये एक बड़ी चीज़ है। फरीदाबाद से आते हैं मंत्री जी भी, फरीदाबाद से आते हैं, विपुल गोयल जी भी हैं, पूर्व उद्योग मंत्री हैं, वो भी हमारे बीच हैं। लेकिन फरीदाबाद ने जिस तरह से अपनी पहचान खोई है, मैनचेस्टर था एक दौर में, लेकिन सात बरस में वो जो स्थिति है, फरीदाबाद का जो गौरव है, वो उसको लाने के लिए, उसकी पहचान को वापस लाने के लिए कोई ऐसी स्थिति दिखती नहीं, कोई बड़ा उद्योग नहीं दिखता। उद्योग जाने की बात तो आती है, कोई ऐसी चीज अभी तक सात बरस में आप कर पाए हैं जो उसकी पहचान को वापस लाने में मदद करे?
सुंदर जी, बहुत लंबे समय फरीदाबाद देश और दुनिया के मानचित्र पर इकलौता प्रदेश था जब कहते थे फरीदाबाद है, जहाँ सुई से लेकर हवाई जहाज के कारखाने थे। और आज लंबे समय ठीक है कि गुड़गामा में उद्योग जगत में जब तक जिले फरीदाबाद के दिल्ली से रास्ते जुड़े नहीं, आने वाले समय में जो फरीदाबाद होगा देश और दुनिया के मानचित्र पर आने वाला समय, मैं अरे अभी अरे भाई देखिए ना, आप देख नहीं मत बताते ना आप, आप देखिए ना मदर यूनिट नहीं, मदर यूनिट तभी तो आएंगी, रास्ते होंगे, नेशनल हाईवेज होंगे।
आने वाला कौन सा समय? सात साल तो गुजार दिए आपने। नहीं, आप आप केवल इतने, कोई मदर यूनिट, कोई कोई मदर यूनिट फरीदाबाद में सात बरस में लगा पाए?
सबसे जो बड़ौदा एक्सप्रेस वे है, जो बम्बे एक्सप्रेस हमारे यहाँ से बारह लाइन का है, नेशनल हाईवे एक ही रेलवे कॉरिडोर है।
जी।
जब सारी चीजें उद्योग जब भी तो आएगा, रास्ते होंगे। जब रास्ते नहीं उद्योग कहाँ होंगे? आने वाले समय फरीदाबाद में दो साल में इतना बड़ा एक्सप्रेस वे जो हमको मिला है, जो सराय काले खाते जो बम्बे एक्सप्रेस से जाके मिलेगा, और आने वाले समय उद्योग जगत में जहाँ जमीन है, आने वाले समय फरीदाबाद को होगा। सेफ्टी के हिसाब से, जाने के हिसाब से, रास्तों के हिसाब से, अपने जहाँ रेलवे कॉरिडोर है, वो हाँ
फरीदाबाद में पॉल्यूशन की स्थिति मैम इतनी गंभीर है।
काम बहुत चल रहा है फरीदाबाद में, इसलिए पॉल्यूशन नहीं है, कोई उद्योग का पॉल्यूशन नहीं है, कहीं हाईवेज है, कहीं फ्लाईओवर है, कहीं अपने दूसरे रोड है, काम चला हुआ है।
जी सीमा जी कुछ कह रहे हैं।
देखिए, सात साल में अभी आपके हर चैनल के माध्यम से सात कमाल गिनाए जा रहे हैं और वो सात कमाल ढूंढने में हमें मशक्कत करनी पड़ रही है।
हम्म
आपने फरीदाबाद का जिक्र किया तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये जो मैनचेस्टर जिन लोगों ने बनाया था, <clears throat> आपको हैरानी होगी, विदेशी लोग आते थे और यहाँ से लोग विदेश जाते थे।
जी।
वो एक पासपोर्ट ऑफिस तो फरीदाबाद को दिला ना सके जो मनोहर सरकार ने दिलवाया। आप जिसे मैनचेस्टर कहते हैं, हमारे शहर की पड़ोस का राज्य, पड़ोस का सिटी जो गुड़गांव है, दोनों ट्विन सिटीज हैं, उन दोनों की मेट्रो कनेक्टिविटी पढ़ाई, दवाई और कमाई के लिए आदरणीय मनोहर लाल जी के काल में हरी झंडी मिली। इसके अलावा मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि भारत की इकलौती स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी माननीय मनोहर लाल जी ने फरीदाबाद को दी। इसके साथ मैं मैं जो बोल रही हूँ गलत नहीं बोलूंगी, बिल्कुल वाइस चांसलर साहब सामने बडकल में आई थी, लेकिन दुधोदा दुधोला गांव के लोगों ने, पंचायत ने बयासी एकड़ जमीन हमें दी दान में, तो हमने भी खुशी खुशी उधर भेज दी।
उनके वाइस चांसलर भी बैठे हैं हमारे बीच, राज नेहरू।
लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने फिर से जेसी बोस यूनिवर्सिटी बडकल विधानसभा के भाकड़ी गांव में भेजी। अगर मैं गिनना शुरू करूं तो जो झील सुखा गए थे, कभी नाम ना आता था आप लोगों की जुबान पर, आज सात साल में जितने भी हमारे टूरिज्म मिनिस्टर हुए हैं, मुझे हर व्यक्ति पूछता है कि सीमा बडकल के बारे में बताओ, कि पत्रकार सवाल पूछते हैं, तो उससे पहले तो हम भी भूल चुके थे। तो ये मनोहर लाल जी का ही कार्यशैली है कि जो ये सारी चीजें जिंदा हो रही हैं।
चलिए, क्योंकि जी फरीदाबाद का सवाल है, मैम कह रहे हैं कि फरीदाबाद के लिए बहुत काम हुआ है, जोरदार तालियां हो जाएं। और सबसे आपसे कुछ सवाल भी हैं आपसे, जी पूछिए अपनी बात।
मेरा सवाल मंत्री जी से है। मंत्री जी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, तो जो है ट्रांसपोर्ट की जो स्थिति है फिलहाल,
आवाज थोड़ी कहाँ है?
मंत्री जी से मेरा सवाल है कि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं इस करके कि ट्रांसपोर्ट की जो ओवरलोड की जो समस्या है, क्योंकि मैं दक्षिणी हरियाणा से हूँ, नांगल चौधरी से हूँ, खास करके उस क्षेत्र में खनन चलता है, वैध भी और अवैध भी, तो ट्रांसपोर्ट में जो ओवरलोड है उसके ऊपर सरकार ने पहले चेक पोस्ट लगाए थे जगह जगह, काफी खर्चा किया, लेकिन वो भी सक्सेस नहीं हुआ। उसके बाद आपके भी बयान आए कि ओवरलोड के ऊपर सख्ती बरती जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। लगभग चार दर्जन लोग जो है सिर्फ और सिर्फ ओवरलोड से अपनी जान गंवा चुके हैं। अकेले नांगल चौधरी के अंदर मेरे पास डाटा है। इसके ऊपर ओवरलोड के ऊपर सरकार क्या करेगी, क्योंकि ये मंत्रालय आपके पास में है।
क्या शुभ नाम है आपका?
मेरा नाम रामपाल फौजी है सर, रामपाल फौजी,
रामपाल जी, कौन जिला कौन सा है?
महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट।
महेंद्रगढ़, जहाँ महेंद्र माइनिंग की वहाँ की है। हमने हरियाणा में जितनी माइनिंग है, या रेत की है या स्टोन की है, जितने टायर, अगर मान लो कोई बारह टेरा है तो उसका अठारह टन होगा, अठारह टेरा है तो उसका इकतीस टन होगा।
जी।
उसका ई रवाना तभी निकलेगा जब उसका ओवरलोड के ऊपर होगा तो चल नहीं सकता। अगर वो निकल के जाएगा एनजीटी के अंदर हमारा चार लाख पाँच लाख रुपए उससे फंसता है। और मैं ये तो नहीं कह सकता सब कुछ हरियाणा में ठीक हो गया। हरियाणा में ओवरलोडिंग के नाम से हमने माइनिंग हो, यमुना हो या स्टोन के हो, वहीं से अगर अगर कोई एक पत्थर भी उससे एक टन फालतू होगा तो निकल नहीं सकता। अगर कोई बाहर से राजस्थान से लेके पूरा बिल लेके आ रहा है, हमने इस तरह के गाड़ी है जितनी टके साढ़े चार सौ करोड़, साढ़े चार सौ करोड़ हमने इस तरह के उन पे करे हैं, जुर्माने करे हैं। और हरियाणा के इतिहास में साढ़े चार सौ करोड़ के चालान सरकार के खजाने में डालने का काम करा है। और हमने 2000 ट्रक, 2000 ट्रकों पर 4 लाख 2 लाख रुपए की पेनल्टी लगा के तब तक छोड़ा नहीं। मैं ये नहीं कह सकता सब कुछ ठीक हो गया, पर कुछ है, कुछ रहे उनको हम पूरा करेंगे।
सख्ताई बरती है मंत्री जी ने, सख्ताई बरती है। एक और सवाल है, सीमा त्रिकाजी के लिए सवाल है जी, रखिए अपनी बात।
मैं मंत्री जी से सवाल करना चाहता हूं। मैं सुरेंद्र मेहता यमुनानगर से, जहां माइनिंग का बहुत बड़ा काम है, इलीगल माइनिंग होती है। मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की थी कि जो भी खनन अधिकारी हैं उनकी बॉडी कैमरा लगाए जाएंगे। क्या ऐसी कोई योजना है ताकि अवैध खनन रुक सके?
मैं एक बात आपके माध्यम से कहूंगा, यमुनानगर से चौवन करोड़ चौवन रुपए, चौवन लाख रुपए प्रतिदिन की हमारी सरकारी रिकवरी है, चौवन लाख। आप वैध किसको मानते हैं, अवैध किसको मानते हैं?
जो नियमों से नहीं चल रही वो अवैध है,
जो नियम को नहीं मानते। एक, अगर ट्रक की लाइन निकल रही है, हजार ट्रक, दो हजार ट्रक है, चौवन लाख रुपए पहले डेली प्रतिदिन सरकार का खजाने में पैसे डालेंगे, तब वो माल को मंडी के बाहर फेंकेंगे। और अवैध खनन उसको मानते हैं, या माइनिंग 300 एकड़ में है, अगर वो साढ़े तीन सौ एकड़ के बाहर करता है, अगर वो माइनिंग उसकी 11 फुट है तो 20 फुट करता है, तो उसको अवैध माइनिंग मानते हैं। प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में मैं आपकी जानकारी के बारे में जानकारी दे रहा हूं। जब मैं माइनिंग मिनिस्टर बना था उससे पहले 731 करोड़ रुपए रेवेन्यू आता था साल का। जब मैं मंत्री बना 19 और 20 में 923 करोड़ रुपए, और जब इसके बाद 19 और 20 में रहा 1033 करोड़ रुपए हमने माइनिंग में लाने का काम करा। हरियाणा में एक भी अवैध कार्य नहीं होने देंगे। अगर अवैध माइनिंग होगी तो एक पल भी हम चलने भी नहीं देंगे। ये मनोहर और मोदी जी का, ये मूलचंद का निर्णय, अवैध माइनिंग नहीं चलने देंगे।
अवैध माइनिंग नहीं चलने जाए चलने दी जाएगी किसी भी कीमत पर। सख्त रवैया है परिवहन मंत्री जी का। हाँ, आप अपनी बात रखिए।
मैं हाँ मैं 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 एक एक सवाल।
हाँ, मंत्री जी, मंत्री जी, मैं प्रवीण शर्मा गुरुग्राम से हूँ।
भाटी जी,
मेरा एक छोटा सा सवाल है कि अभी आपने 7 साल के सात कमाल और विधायक महोदय ने भी कराए। गुड़गांव में एक बस स्टैंड है जो काफ़ी जर्जर हालत में है, लेकिन कुछ नहीं आज तक हुआ। गुरुग्राम में इंडस्ट्रीज, कॉरपोरेट हब सब हैं, लोग वहां आते हैं और उसको देखकर क्या हरियाणा के विकास का अंदाजा लग सकता है?
बेहद अफसोसजनक स्थिति है मंत्री जी।
गुड़गामा का सबसे हमारी मीटिंग हुई है, पिछली मुख्यमंत्री ने अनाउंस करा था, आने वाले समय गुड़गामा का हम सबसे मॉडर्न बस स्टैंड बनाने जा रहे हैं। जो पुराना है उसकी जर्जर हालत है, हमने जगह हमारी सिलेक्ट हो चुकी है। आने वाले समय में गुड़गांव में जल्दी अभी छह महीने के अंदर हम काम चालू कर देंगे।
कब तक? लेकिन गुड़गांव जितना बड़ा शहर है उसके लिए
मंत्री जी जगह,
कोविड का दो साल रहा है,
नहीं, आपकी प्रायोरिटी पे रहा नहीं। गुड़गांव जितना बड़ा शहर है, जितनी उसकी ज़रूरत है, बस स्टैंड जैसी बुनियादी चीज़
फरीदाबाद की जरूरत है, गुड़गांव की जरूरत है, यमुनानगर की जरूरत है।
है,
हमें गुड़गामा जगह नहीं मिली थी, जगह हमारी क्लियर हो चुकी है बहुत लंबे समय के बाद।
मंत्री जी, मंत्री जी पाँच साल,
कब तक थोड़ा भरोसा देंगे गुड़गांव की जनता?
भरोसा रखिए, जल्दी
पाँच, जब पहले मंत्री जी जब पहले टर्म में आ, सरकार आई थी तब भी इसके लिए जगह भी चिन्हित की गई थी और आ, सब कुछ तैयारी कर ली गई थी, नक्शा तक बन गया था, लेकिन उसके बाद फिर ठंडे बस्ते में, तो क्या इस बार भी ऐसा ही होने की संभावना है?
मैं आपकी हर खबर आपका खबर के माध्यम से पूरे हरियाणा को दे रहा हूं कि आने वाले समय में गुड़गामा का सबसे सुंदर बस स्टैंड हम आपको बना के देंगे, भरोसा रखिए।
बड़ा भरोसा दिया है Har Khabar के मंच पर मंत्री जी ने, परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा, जिनका कहना यह है कि चाहे फरीदाबाद गुड़गांव की बात नहीं, फरीदाबाद यमुनानगर, ये भी उनकी निगाह में है, नजर में है कि वहां जो बड़ा और विकसित एक बड़ा बस स्टैंड वहां की जनता को मिलेगा।
नमस्कार नमस्कार मंत्री जी। मेरा
सीमा त्रिखा जी आपसे जानना चाहेंगे, ये लगातार बात होती रही, ये चलिए बड़कल की तो बात है, पीने के पानी की समस्या बहुत है आपके वहां, टैंकरों से पानी पीते हैं, ये स्थिति भी है, क्या और सात बरस में क्या कुछ कर पाए हैं वहां?
पानी के लिए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अभी हाल ही में हमने एफएमडीए के माध्यम से 30 एमएलडी पानी का इजाफा किया है और हमारी विधानसभा में आखिर में पड़ती है, मैं लास्ट में पढ़ती हूँ और 10 वार्ड हैं जिसमें से 6 तो पहाड़ ही हैं। तो आज जो उसकी स्थिति है, जितने हमारे बूस्टर्स हैं, बूस्टिंग स्टेशंस हैं, उन सब की कैपेसिटी जितनी है उतना पानी आ रहा है। इस काम को अंजाम देने में हमें लगभग पिछले 3 महीने से ये चल रहा है, पूरा हो चुका है। और पिछली योजना में सबसे ज्यादा ट्यूबवेल बडकल विधानसभा में लगे।
तो पानी की समस्या खत्म।
खत्म हम इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि हम भी उसी तरीके से चलते हैं, कभी हम चाहते हैं 24 घंटे मिले। मैं ये सोचती हूँ कि जैसे फरीदाबाद और गुड़गांव डार्क जोन में आते हैं, तो हमें एक व्यवस्था ऐसी खड़ी करने की आवश्यकता है कि जिससे दोनों ही जगह पर दो-दो घंटे पानी सुबह और 2 घंटे शाम, इस प्रकार का एक सिस्टम बने। कहीं पर तो बहुत ज़्यादा आ रहा है और कहीं पर कमी भी आ जाती है, क्योंकि पहाड़ पत्थर वाली जगह पे आपको पानी नहीं मिलता।
बी आर भाटिया जी,
जी।
मेरा
भाटिया जी सवाल करेंगे, भाटिया जी फरीदाबाद से आते हैं, मशहूर उद्योगपति हैं। भाटिया जी रखिए अपनी बात।
माननीय मंत्री जी, और बहन सीमा जी, मेरा एक सुझाव है आप दोनों को कि भट, भट, भटकल का जिस तरह से पानी की समस्या आ रही है, इसी तरह एफएमडीए में हमें बताया जा रहा है कि इंडस्ट्री को एसटीपी का पानी दीजिए।
थोड़ी आवाज भाटिया लगा के जरा।
एसटीपी का पानी इंडस्ट्री कंज्यूम नहीं कर पाती, ना उसमें आ, हम प्रोडक्शन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरा मानना यह है कि अगर आप आप एफएमडीए में हमारे माननीय श्री सुधीर राजपाल जी को अगर ये सुझाव दें कि वो जो पानी डेली 10 एमएलडी पानी निकल रहा है ऑलरेडी, और वो पानी अगर भटकल झील के लिए सारा दे दिया जाए, वो चाहते हैं कि कुछ हम ये पानी हम इंडस्ट्री को दें, इंडस्ट्री एसटीपी का पानी इस्तेमाल नहीं कर पा रही है, ये हमें बड़ी समस्या आ रही है। हमने लोगों से पूछा, लोग इसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते।
बड़ी समस्या है जी, भरोसा ले लेते हैं, क्या कहते हैं, जवाब ले लेते हैं।
उस पानी को क्यों ना आप भटकल झील में इस्तेमाल करें, वो पर्पस सॉल्व होगा उसके लिए। ये मेरा सुझाव है आपसे।
बहुत अच्छा सुझाव है
बी आर भाटिया जी ने बिल्कुल प्रश्न का सत्य है कि पूरा फरीदाबाद पहले मीठा पानी हुआ करता था, रेल पार खारी था, इधर मीठा पानी था। आज पूरा फरीदाबाद है जो आगरा कैनाल और रेल और पहाड़ का इलाका सारा खारी का इलाका है। और जो पानी की आने वाले सबसे बड़ी समस्या फरीदाबाद में आने वाले समय बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि फरीदाबाद बहुत बड़ा शहर है और फरीदाबाद में जब पानी उद्योग जगत के लिए पानी चाहिए, लोगों के लिए पानी चाहिए। और हम चाहते हैं कि यमुना के साथ साथ मुख्यमंत्री जी ने हमें में रेनीवेल की जो नई मंजूरी हमको दी है और लाइन सात लाइन है रेनीवेल से जो पानी शहर को सप्लाई करती है, एक वन सब एक दो तीन चार पाँच छः सात, और जो रेनीवेल की जो लाइन है सातों लाइन, इन पर पानी की कैपेसिटी बढ़ाने जा रहे हैं। और पानी की कैपेसिटी इतनी बढ़ाएंगे कि इंडस्ट्रीज हो या अपने दूसरे पीने का पानी हो या दूसरे अपना गिरने के लिए हो, उसके लिए रास्ते मुख्यमंत्री मीटिंग की है कि पानी की समस्या आने वाले समय से जल्दी इसको पूरा करें।
जी। एक और सवाल है दर्शकों के बीच से ही, सुशील जी हैं। सुशील जी रखिए अपनी बात।
जी, मैं परिवहन मंत्री जी से पूछना चाहूंगा कि महेंद्रगढ़ के अंदर सब डिपो बनकर पिछले 10 महीने से तैयार है, लेकिन आज तक उसका इनॉग्रेशन नहीं हुआ है। और दूसरा सवाल, महेंद्रगढ़ से वहां धार्मिक लोग हैं और हरिद्वार और बाकी जगह जाने के लिए कोई भी बसेज नहीं है।
मंत्री जी,
महेंद्रगढ़ हमारा हरियाणा का अंतिम शहर है
हम्म
और महेंद्रगढ़ से जो कोविड का जो दो साल का समय रहा, अब तो तेल के भाव बढ़े हैं कि छप्पन रुपये किलोमीटर हमें बस पड़ती है, मात्र छप्पन रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से।
जी,
और हरियाणा की रसीट आती है हम पे सारी मिला के तीस रुपये पर किलोमीटर।
और कई ग्रामीण रूट ऐसे भी हैं जहाँ सात रुपये किलो, सात रुपये मिलता है, खर्चा होता है छप्पन रुपये किलोमीटर। अभी क्या है कि शहर के जो तीर्थों के लिए लोगों की खुली अभी आवागमन हुआ नहीं है। जैसे जैसे पूरा प्रदेश देश खुलेगा, हम कोई तीर्थ हो, हरिद्वार हो, बिहारी जी का मंदिर हो, वृंदावन हो, अयोध्या हो, चाहे सारे जितने तीर्थ हो, हम सबको बस चलाएंगे। थोड़ा कोविड की लाइन को खुलने दीजिए, क्यों ऐसा नहीं हो कि बस तो हम चालू करा दें हरिद्वार के लिए, सीट है चौवन, लोग बैठे पंद्रह, वो सारी बस खाली जाती है। इसके लिए जल्दी से जल्दी हम शुरुआत करेंगे।
और जो सब डिपो की जो बात की उसके लिए
सर
हाँ जी,
वो कह रहे हैं उद्घाटन नहीं हुआ, दस महीने से तैयार है,
सब डिपो,
जो तैयार है उसका भी हम जल्दी करेंगे। जो सब डिपो आपका बना है, हमें उसकी जल्दी करके जल्दी चालू करेंगे उसको,
thank you.
कब करवा देंगे?
जल्दी। अब करना ही क्या है, अब तो नहीं, अभी तैयार है, अभी तैयार कराए कुछ के एनओसी फायर की बहुत
तैयार है दस महीने से,
दस, दस महीने पहले चाबी दे दी गई है, पीडब्ल्यूडी ने परिवहन विभाग को चाबी दे दी है सर।
परमिशन है, ऐस
तो उद्घाटन करने में क्या दिक्कत है मंत्री जी? कर दीजिए, कल कर दीजिए।
कर देंगे भाई, मुख्यमंत्री समय लेके करते हैं उसको,
चलिए सीएम साहब खुद चलेंगे, उनसे टाइम लेके तब उद्घाटन हो जाएगा। ये महेंद्रगढ़ की बड़ी मांग है, इसको भी मंत्री जी ने संज्ञान में ले लिया है और जल्दी हो जाएगा।
जल्दी हो जाए।
और कुछ सवाल हैं जो दर्शकों के बीच से आ रहे हैं? हाँ जी, रखिए अपनी बात।
भवानी खेड़ा से संजय कौशिक हूँ मैं, और मेरा ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर से सवाल है।
जी
आवाज लगाइए थोड़ा माइक में।
माइक थोड़ा करीब रख लीजिए।
मंत्री जी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, मेरा उनसे सवाल है कि भवानी खेड़ा में स्पेशल बस की मांग को लेकर छात्राओं द्वारा कई बार जाम लगाया गया, लेकिन कोई भी स्पेशल बस की ऐसी सुविधाएं नहीं मिली अभी तक। छात्राएं विधायक से लेके जीएम तक मिली, लेकिन अभी तक कोई सॉल्यूशन नहीं निकला है।
मंत्री जी उधर की भी सुध ले लो, ये इधर फरीदाबाद पे ध्यान रहता है आपका।
हमने पूरे हरियाणा प्रदेश में जितने बेटियों के, जो प्रदेश के मुख्यमंत्री और देश के प्रधानमंत्री ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो अभियान का जो नारा दिया था, और उसी प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बेटियों के लिए शिक्षा के लिए हमने 600 बस ऐसी हैं जो शिक्षा के लिए पूरी तरह कॉलेज अब खुल जाएंगे। हर स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए, हम बेटियों के लिए कहीं बस नहीं जा पा रही, उनकी हमने लिस्ट तैयार करी है।
हम्म
भाई किसी कॉलेज में 500 बच्चे हैं, 400 बच्चे आने वाले,
नहीं, अब इस जो जो अभी करंट जो हालत है, जो समस्या, उसका निपटारा बताइए ना।
अब क्या समस्या भाई,
आ, आपको मंत्री जी बताना चाहूंगा कि आठ बार छात्राएं जाम लगा चुकी हैं स्पेशल बस की मांग को लेके, और तीन छात्राएं घायल हो चुकी हैं जो कि रोडवेज की बसों से गिर के, और उसके बाद भी मांग के बाद भी अभी तक स्पेशल बस उनके लिए कोई नहीं चली है,
अब बता तो रहे हैं कि बस है ही नहीं,
करवा देंगे भाई, करवा
जबकि वहां बारह सौ के करीब छात्राओं की संख्या
कब करवा देंगे?
कल ही करा देंगे आपकी, करा देंगे,
है।
कल करा देंगे, बड़ा भरोसा। Har Khabar के मंच पर जोरदार तालियां हो जाएं।
करा देंगे,
मंत्री जी ने ये भरोसा दिया है जो छात्र और छात्राओं की जी
करा देंगे। अगर आपको नहीं होनी, मेरी बात और सुनना, अगर आप जाके जीएम के पास चले जाना, फोन मेरे पर रख देना, आप जीएम के पास जाना, नहीं अभी नहीं कर देंगे, कल आप जाएंगे, जीएम से मेरी बात करा देना, मैं वहीं चालू करा दूंगा,
अभी कर दीजिए ना। <laughs> जीएम से फोन करवाइएगा, ये बड़ा भरोसा है, कल कल ही इस समस्या का समाधान हो जाएगा।
मेरी बात करा देना।
मंत्री जी, एक और बात है, ये ये जो सारी चीज़ें हैं, ये समस्या, मतलब हमारा प्रदेश छोटा सा तो प्रदेश है। देखिए महेंद्रगढ़ में अभी कोई हरिद्वार जाना चाहता हो, रामविलास जी भी परिवहन मंत्री रहे, उसके बाद भी ये स्थिति बनी रही। अब ये जो बड़ी छोटी छोटी दिक्कतें हैं, बसों की जैसे छात्रों की समस्या है, पानी, बिजली, ये जो चीज़ें हैं बुनियादी, छोटा सा प्रदेश, सबसे विकसित, सबसे समृद्ध प्रदेश, सात बरस में इनसे छुटकारा नहीं दिला पाया।
सोलंकी जी, मैंने हरियाणा देखा है और मैंने पूर्व की सरकार देखी है।
जी। हम्म।
पूर्व की सरकारों में ग्रामीण आंचल में छह घंटे बिजली मिला करती थी। आप भी उस समय पूरे शहर, गांव, खेत, खलियान आप घूमते थे, मात्र छह घंटे ग्रामीण आंचल बिजली मिलती। आज 24 घंटे, 24 घंटे बिजली, मैं तो कह सकता हूँ 22 में लिए 23 में, उद्योगपतियों के जनरेटर ठंडे नहीं हुआ करते थे। बी आर भाटिया जी बैठे हैं, आज जनरेटर के जितना जनरेटर के मैकेनिकल मैकेनिक हैं या जनरेटर बिकने की मार्केट आप पैदा कर देखिए, बिजली का जितना उत्पादन प्रदेश में मिला है और पानी का जितना मिला है प्रदेश में, पर समस्याएं कभी खत्म नहीं होंगी।
जी।
समस्याएं हर दिन रोज पैदा होंगी, पर समस्याओं का समाधान करना सरकार का काम है, उसको सरकार करेगी।
विकास निरंतर प्रक्रिया है और लगातार चलती रहती है। बहुत बहुत शुक्रिया मंत्री जी, सीमा जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
और ये लगातार इस मंच के जरिए ये भरोसा दिया गया है, दोनों ही सरकार के बड़ा हिस्सा हैं, बड़े भागीदारी रखते हैं कि समस्याओं को लेकर सरकार गंभीर है, विकास करने के लिए और अग्रसर है और ये स्थिति सरकार की लगातार चलती रहेगी। बेहद शुक्रिया आप दोनों खास मेहमानों का।
धन्यवाद।
आइए।